नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर। जो HPSSC का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है ये आपके आने वाले एग्जाम में आपकी डेफिनेटली हेल्प करेगा। जैसे कि आपका जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का एग्जाम हो गया, या फिर कोई भी कोई और भी आपने हमीरपुर बोर्ड या पब्लिक सर्विस कमीशन का एग्जाम भरा हुआ है, वहाँ पर डेफिनेटली आपको यहाँ से हेल्प मिलेगी। इससे पहले भी हम इस तरह के पेपर डिस्कस कर चुके हैं, SECTION WISE डिस्कस कर चुके हैं और डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो आज हम HPGK का सेक्शन डिस्कस करेंगे और डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कस करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 141 से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर पूछा गया है the Bhrigu lake is located in which district of Himachal Pradesh. ये जो भृगु झील है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? देखो भृगु झील की बात की गई है तो ये कौन से जिले में स्थित है? ये झील स्थित है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में स्थित है भृगु झील। डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में कुछ और इंपॉर्टेंट लेक्स भी हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर आप लेफ्ट हैंड साइड में देखिए, ये है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट। तो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन से झीलें हैं? यहाँ पर स्थित है भृगु झील, सरयोलसर झील यहाँ पर स्थित है, मनतलाई झील यहाँ पर स्थित है, श्रृंगटिंगू झील यहाँ पर स्थित है, तसहर झील जो है यहाँ पर स्थित है, देवरी झील यहाँ पर स्थित है, हंसा झील जो है वो यहाँ पर स्थित है। तो ये एक लिस्ट है जितने भी कुल्लू में लेक कुल्लू में लेक्स हैं, झीलें हैं उनके बारे में। और भी अदर डिस्ट्रिक्ट भी यहाँ पर कवर किए गए हैं। अगर अगर आप चाहें तो एक बार वीडियो को पॉज कर कर पढ़ सकते हैं। ये जितने भी लिस्ट हैं, जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, उन सभी की लिस्ट यहाँ पर दी गई हैं। क्वेश्चन नंबर 142 देखिए, 142 है the Neugal is a tributary of the river. ये जो न्यूगल है ये किसकी सहायक नदी है? देखो न्यूगल किसकी सहायक नदी है? तो ये न्यूगल जो है ये ब्यास की सहायक नदी है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अब देखो ब्यास नदी जो है वो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में बहती है। अब ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में जब बहती है तो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में इसके साथ ये न्यूगल खड्ड जो है आकर मिलती है। और कौन कौन सी खड्डे हैं जो कांगड़ा में ब्यास के साथ आकर मिलती हैं? जैसे कि बिनवा हो गया, गज हो गया, बाणगंगा हो गया, बनेर हो गया, चक्की हो गया, मानू मानूनी हो गया, न्यूगल हो गया, ये सभी जो है ये कांगड़ा में आकर मिलती हैं। मंडी में कौन कौन सी मिलती हैं? मंडी में आकर मिलता है इसके साथ उहल हो गया, जीवनी हो गया, बेण हो गया, हंसा हो गया, तीर्थन हो गया, सुकेती हो गया और बनेड़ हो गया, ये मंडी में आकर मिलती हैं। कुल्लू में कौन कौन सी मिलती हैं? कुल्लू में मिलती हैं पार्वती हो गया, मलाना हो गया, मलाना के अलावा मनालसू हो गया, फूजल हो गया, सरवारी हो गया। तो ये सभी कहाँ पर मिलती हैं? ये कुल्लू में आकर मिलती हैं। अगर आप जानेंगे ब्यास नदी के बारे में तो देखो ब्यास नदी का वैदिक नाम भी पूछा जाता है और संस्कृत नाम भी पूछा जाता है एग्जाम में। अब देखो ब्यास नदी का जो वैदिक नाम है वो क्या है? इसका वैदिक नाम है अर्जिक्या और इसका संस्कृत नाम क्या है? विपाशा इसका संस्कृत नाम है। अगर पूछा जाए रावी का वैदिक नाम, तो रावी का वैदिक नाम क्या है? रावी का वैदिक नाम है पुराशनी और संस्कृत नाम है इरावती। उसी तरह चिनाब का वैदिक नाम है अस्किनी और संस्कृत नाम है चंद्रभागा। और सतलुज का वैदिक नाम है सतुद्री और यमुना का संस्कृत वैदिक नाम है, यमुना का जो वैदिक नाम है वो है कालिंदी। तो ये आप वैदिक नाम भी साथ में याद रखिए, वैदिक नाम भी पूछे जाते हैं। अब ब्यास नदी कहाँ से निकलती है ये तो आपको पता है।
परंतु आपको जो कमेंट करके बताना है वो ये बताना है कि ब्यास नदी जो है वो कहाँ पर जाकर जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में एंटर करती है, यानी कि मंडी से ये कौन सा स्थान है जहाँ से ये कांगड़ा में जाकर एंटर करती है। क्वेश्चन नंबर 143 देखिए, ये है Junga was the capital of princely state of. तो ये जुंगा था ये किस राजशाही रियासत राज्य की जो था वो राजधानी थी। जुंगा किसकी राजधानी थी? जुंगा जो था वो क्योंथल की राजधानी थी। तो इस हिसाब से ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। तो क्योंथल की ये राजधानी थी, तो यहाँ से भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जो कि क्योंथल से ही बनते हैं और एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो देखो क्योंथल की स्थापना जो थी, ये जो क्योंथल रियासत की इसकी स्थापना गिरिसेन के द्वारा की गई थी और कब की गई थी तो 1211 ईस्वी में की गई थी। 1379 में जो था वो क्योंथल रियासत को फिरोज शाह तुगलक ने अपने अधीन कर लिया था। 1379 में क्योंथल को फिरोज शाह तुगलक ने अधीन कर लिया। और उसके बाद जब गोरखा आक्रमण हुआ तो उस समय जो था राणा रघुनाथ सेन जो था वो क्योंथल के राजा थे। ये जो था ये सुकेत भाग गए थे जब ये आक्रमण किया गया। और 1815 में जो था वो घुंड हो गया, मधान हो गया, रतेश हो गया, ठियोग हो गया, कोटी हो गया, ये ठकुराइनें जो था वो क्योंथल रियासत के अधीन जो था वो आ गई थी। अब ये भी पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सी रियासत 1815 में क्योंथल रियासत के अधीन आ गई थी। ऑप्शंस में दिया होगा तो आपको बताना होगा। तो एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, घुंड हो गया, मधान हो गया, रतेश हो गया, ठियोग हो गया, कोटी हो गया। और इसके अलावा जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो उस समय क्योंथल के जो राणा थे उनका नाम था संसार सेन, ये भी आप याद रखिए। क्योंथल रियासत की राजधानी जो था वो जुंगा में थी, ये तो आपको यहाँ से पता चल गया। और क्योंथल के राजा ने जो था वो कसुम्पटी को 1884 में ब्रिटिश सरकार को जो था वो पट्टे पर दे दिया था। और क्योंथल रियासत के अंतिम शासक अगर आपसे पूछा जाए कि कौन थे तो वो थे हितेंद्र सेन। हितेंद्र सेन का नाम याद रखिए। क्वेश्चन नंबर 144 देखते हैं। 144 क्या है, यहाँ पर पूछा गया है भक्ति थापा डाइड नियर, ये जो भक्ति थापा थे इनकी मृत्यु किसके समीप हुई थी। भक्ति थापा की अगर बात की जाए तो भक्ति थापा की मृत्यु जो थी वो मल्लौन फोर्ट के नज़दीक हुई थी। इस हिसाब से ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब यहाँ से भी जो है वो काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। अब देखो भक्ति थापा के बारे में, ये जो था ये 1815 ईस्वी में जो था वो मारे गए थे और ये गोरखा कमांडर गोरखा कमांडर थे ये भक्ति थापा। इनके अलावा अमर सिंह थापा के बारे में भी कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन पूछा गया था कि 19वीं शताब्दी में जो था, 19वीं शताब्दी का जब आरंभ हुआ था उस समय पहाड़ी रियासतों पर आक्रमण करने वाली गोरखा सेना का नेतृत्व किसने किया था। तो उस समय गोरखा सेना का नेतृत्व जो था वो अमर सिंह थापा के द्वारा किया गया था। दूसरा ही क्वेश्चन पूछा गया अमर सिंह थापा के बारे में कि 1805 में हमीरपुर के पास कांगड़ा के राजा संसार चंद को किस गोरखा सैन्य नेता ने जो था वो हराया था। गोरखा नेता को हराया गया था अमर सिंह थापा के द्वारा। और 1805 में अमर सिंह थापा ने संसार चंद को किस स्थान पर हराया था? तो महल मोरिया नामक स्थान है हमीरपुर में, जहां पर अमर सिंह थापा ने संसार चंद को हराया था।
अब ये जो थापा थे, जो भी थापा थे, भक्ति थापा हो गया, अमर सिंह थापा हो गया, ये गोरखा गोरखा कमांडर हुआ करते थे, गोरखा सेना का भाग हुआ करते थे। तो गोरखाओं को जो था वो किसने आमंत्रित किया था कि वो कांगड़ा पर आक्रमण करे? तो ये तो आपको पता है कि बिलासपुर के राजा के द्वारा आमंत्रित किया गया था, परंतु कौन थे बिलासपुर के राजा? तो बिलासपुर के राजा मेघचंद के द्वारा ये काम, महान चंद के द्वारा जो था ये आमंत्रण दिया गया था। महान चंद ने आमंत्रण दिया था कि आप कांगड़ा पर आकर हमला कीजिए, हम आपकी सहायता करेंगे। क्वेश्चन नंबर 145 है, इसमें पूछा गया है the Baba Bhadbhag Singh fair is held in which district of Himachal Pradesh. ये जो बाबा भड़बाग सिंह मेला है ये हिमाचल प्रदेश के किस जिले में लगता है? तो ये बाबा भड़बाग सिंह मेला जो है ये हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में लगता है? ऊना जिले में लगता है। ऑप्शन, ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब ऊना में ये मेला लगता है बाबा भड़बाग सिंह मेला। तो ऊना में कहाँ पर लगता है और कौन से महीने में लगता है? तो ऊना के मैडी नामक स्थान पर यह लगता है। और कौन से महीने में लगता है? तो ये मेला जो है ये जून के महीने में लगता है। इसके अलावा ऊना में जो है एक पिपलू मेला भी होता है। ये पिपलू मेला जो है ये भी मई और जून के महीने में मनाया जाता है। चिंतपूर्णी मेला भी होता है, परंतु इसके बारे में कम पूछा जाता है। ये पूछा जाता है कि चिंतपूर्णी माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है। चिंतपूर्णी माता का मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपके डिस्ट्रिक्ट ऊना में। क्वेश्चन नंबर 146 है, Kilad is in which district of Himachal Pradesh. तो किलाड़ जो है वो हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो पांगी का जो मुख्यालय है वो है किलाड़। पांगी कहाँ पर है? पांगी डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। तो किलाड़ कहाँ पर हुआ? ये डिस्ट्रिक्ट चंबा में हुआ। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। पांगी के बारे में कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेजिडेंट कमिश्नर जो है वो हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर बैठता है? तो रेजिडेंट कमिश्नर की पोस्ट जो है वो पांगी में है। कहाँ पर? पांगी में, पांगी के किलाड़ में ये पोस्ट है। कब ये पोस्ट जो था वो बनाई गई थी? तो 1986 में ये पोस्ट जो था वो बनाई गई थी, ये भी आप याद रखिए, 1986। अगला क्वेश्चन देखिए 147 है, चामुंडा टेम्पल इज लोकेटेड नहीं है। तो चामुंडा मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है, किस किस में स्थित है? चामुंडा मंदिर जो है वो पालमपुर के नज़दीक जो है वो स्थित है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। पालमपुर के नज़दीक ये स्थित है और डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में जाकर ये स्थित है। अब देखो मंदिरों के बारे में कुछ क्वेश्चन हमने रिसेंटली पढ़े थे अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स के, उनको एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। जैसे कि महा महामाया बाला सुंदरी मंदिर सिरमौर में स्थित है, परंतु सिरमौर में कहाँ पर स्थित है? तो महामाया बाला सुंदरी मंदिर जो है वो सिरमौर के त्रिलोकपुर में जाकर स्थित है। भूतनाथ मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो भूतनाथ मंदिर जो है ये शिखर स्टाइल में बना हुआ है और मंडी में ये स्थित है। बिजली महादेव मंदिर कहाँ पर स्थित है? ये जो है ये कुल्लू में स्थित है और ये पेंट रूप आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है। तो ये कुछ मंदिर थे जो हमने रिसेंटली पढ़े थे। क्वेश्चन नंबर 148 देखिए, Baba Kanshiram was known as. तो बाबा कांशीराम को किस और अन्य नाम से भी जाना जाता है? बाबा कांशीराम को पहाड़ी गांधी भी कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। पहाड़ी गांधी इनको कहा गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। इनको बुलबुले ए पहाड़ भी कहा गया था, तो इनको बुलबुले ए पहाड़ सरोजनी नायडू के द्वारा कहा गया था।
कुछ और इम्पोर्टेंट टाइटल जो अभी रिसेंटली exam में पूछे गए थे, तो एक फेमस है जो कि है फ्रंटियर गांधी। पहाड़ी फ्रंटियर गांधी टाइटल जो था वो किसको दिया गया था? ये जो पहाड़ी ग्रंटियर फ्रंटियर गांधी टाइटल जो था ये भज्जूमल को दिया गया था। कविराज किसको कहा जाता है? तो कविराज जो है वो पंडित पद्मदेव को कहा जाता है। सरदार जंग किसको कहा जाता है? तो सरदार जंग मेजर मेहर दास को कहा जाता है। शेर हिंद किसको कहा जाता है? तो शेर हिंद कहा जाता है श्री हरि सिंह को। और सिंधी गांधी किसको कहा जाता है? तो सिंधी गांधी कहा जाता है कृष्णानंद स्वामी को। अब यहाँ से एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बता दीजिए कि धौलाधार का प्राचीन नाम क्या था और शिवालिक का प्राचीन नाम क्या था। ऑप्शंस आपके पास हैं मौलाक और मनाक, तो इनका कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। क्वेश्चन नंबर 151 है, the Tabo monastery is located in which district of Himachal Pradesh. तो ताबो मोनेस्ट्री कहाँ पर है? ये लाहौल स्पीति में स्थित है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। ये तो बिल्कुल आसान है, ये तो आपको पता है कि ये कहाँ पर स्थित है। अब ताबो मोनेस्ट्री बनी कब थी? तो ये मोनेस्ट्री जो था वो अराउंड 996 एडी जो था वो बनी थी और 1996 में इस मोनेस्ट्री को बने हुए 1000 साल जो था वो पूरा हो गया था। तो इसका 1000 साल पूरे होने का सेलिब्रेशन जो था वो किया गया था। इसके अलावा ताबो को अजंता ऑफ हिमालयस भी कहा जाता है। ताबो को अजंता ताबो को कहा जाता है और इसका जो एलोरा ऑफ हिमालय जो है वो मसरूर रॉक कट टेम्पल को कहा जाता है। एक और मोनेस्ट्री के बारे में क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तायूल मोनेस्ट्री के बारे में। तायूल मोनेस्ट्री जो था वो सतारहवीं शताब्दी में बनी थी और लामा सारजा रिनचेन के द्वारा ये बनाई गई थी। ये क्वेश्चन भी हमीरपुर बोर्ड के द्वारा पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर 152 देखिए, 152 में पूछा गया है famous Lavi fair is held at. Lavi मेला जो है ये प्रसिद्ध लवी मेला कहाँ पर मनाया जाता है? ये रामपुर में मनाया जाता है। ये तो हमने कुछ दिन पहले ही, अभी 2-3 दिन पहले डिस्कस किया था। लवी मेला कितने वर्ष पुराना है? तो लगभग ये 300 वर्ष पुराना मेला जो है वो माना जाता है। ये क्वेश्चन जो था अभी रिसेंटली हमीरपुर बोर्ड में पूछा गया था। 153 देखिए, यहाँ पर पूछा गया है wild flower hall was residence of. Wild flower hall जो है वो किसका रेजिडेंस रह चुका है, किसका वास था ये? तो ये लॉर्ड किचनर का निवास था। ऑप्शन बी जो है वो इसकी सही आंसर है। लॉर्ड किचनर का ये निवास स्थान था। ये क्वेश्चन भी हमने कुछ दिन पहले ही डिस्कस किया था। 154 क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है the famous Durbasa temple is located in. तो दुर्वासा मंदिर है ये कहाँ पर स्थित है? देखो ये दुर्वासा मंदिर जो है वो कांगड़ा में स्थित है, तो इस हिसाब से ये त्रिउंड के समीप स्थित होगा। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब त्रिउंड के समीप ये स्थित है। देखो त्रिउंड ये भी कई बार exam में क्वेश्चन पूछा जाता है क्योंकि क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट है कि त्रिउंड ट्रैक जो है वो कहाँ पर है। त्रिउंड ट्रैक जो है वो कहाँ पर है? ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में स्थित है। मैक्लोडगंज से जो है कहीं से रास्ता जाता है ऊपर को, तो वहीं से ये ट्रैक है और वहीं पर ये मंदिर कहीं पर स्थित है। तो ये आप याद रखें इस मंदिर के बारे में। तो sea island is feature of which lake? तो ये है डल झील का फीचर। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। डल झील का ये फीचर है सी आइलैंड जो समुद्री द्वीप है। अब देखो आमतौर पर जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो क्या पूछा जाता है? आमतौर पर क्वेश्चन पूछा जाता है फ्लोटिंग आइलैंड लेक यानी कि बहता हुआ जो झील है, फ्लोटिंग आइलैंड टापू की झील जो है वो कौन सी है? तो फ्लोटिंग आइलैंड लेक जो है वो तो पराशर झील को कहा जाता है, परंतु यहाँ पर सी आइलैंड पूछा जाता है तो इसलिए क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये आप याद रखिए इस क्वेश्चन का आंसर। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने डिस्कस किए। टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन कर लें, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। So that's all for today, thank you, thank you very much.